Students welcome back to my YouTube channel SV Study Classes 9335 पर। तो स्टूडेंट आज का वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो के अंदर हम आपको बहुत कुछ बताने वाले हैं। आप पेपर देने जा रहे हैं, आपको ये वीडियो जरूर देखना है। ये अगर वीडियो आप देख कर जाते हैं तो मैं कहता हूं अगर आप कोई भी क्वेश्चन लिखते हैं उसके फुल मार्क्स अगर आप अच्छा लिखते हैं तो फुल मार्क्स मिलेंगे। बस आपको एक तरीका फॉलो करना है। आज का ये वीडियो class 12th English का होने वाला है। ऐसा नहीं आप class 12th में तभी आपको ये वीडियो देखना है, अगर आप टेंथ में है तब भी आपको ये वीडियो देखना ही देखना है, क्योंकि इस वीडियो के अंदर हम बताएंगे आपको क्वेश्चन आंसर जो आते हैं आपके बोर्ड एग्जाम के अंदर वो किस प्रकार लिखें कि आपको पूरे नंबर मिले, और ये तरीका आपको लगाना है, ये तरीका आप जानना है। अगर आपको आंसर नहीं आता है, अगर आप आंसर के बारे में नहीं जानते हैं, फिर भी आप लिख कर आइए, आप तब भी पास होंगे, आपको फेल कोई नहीं करने वाला है। बस आपको वीडियो शुरू से लेकर अंत तक देखना है। इस वीडियो के अंदर मैं सब कुछ एक्सप्लेन करूंगा, मैं आपको वो बताऊंगा कि आपको किस प्रकार से क्वेश्चन को हल करना है, किस प्रकार क्वेश्चन को सॉल्व करना है। ठीक है, सभी तरीके आपको करने हैं क्या फॉलो बोर्ड एग्जाम के अंदर। तो देखिए सबसे पहले तो आपको एक कॉपी मिलेगी इस तरीके से। आपको कॉपी भरने के बाद आपको करना क्या है, देखिए कॉपी भरने के बाद अगर आप कॉपी भर के जाएंगे, क्योंकि मेन बात होती है कॉपी की, कॉपी को आपको क्या करना है, अच्छे से साफ साफ भरना है। बोर्ड कॉपी को आप अच्छे से भरेंगे साफ साफ अपने बोर्ड एग्जाम के अंदर, कोई भी उस पर काट पीट नहीं करेंगे। अगर आपकी कॉपी अच्छी भरी होगी, आपकी राइटिंग अच्छी होगी, तो आप कुछ भी ना लिखें, सिर्फ आप आंसर के लिखने का प्रयास करें, आपको नंबर मिलेंगे। मान लीजिए, मान लीजिए जल्दी से देख लीजिए कि ये मेरे पास क्वेश्चन पेपर है। मान लीजिए हमारे पास एक क्वेश्चन पेपर है, आप इसको सपोज मान लीजिए आपका बोर्ड एग्जाम का मॉडल पेपर है। ठीक है, अगर एक क्वेश्चन पेपर हमें दे दिया जाता है बोर्ड एग्जाम के अंदर, ठीक है, अगर बोर्ड एग्जाम के अंदर दे दिया जाता है, मान लीजिए हमें क्वेश्चंस नहीं आते, ये तीनों क्वेश्चंस नहीं आते, हमें नहीं आते, हमें करना है, क्योंकि हमें आते तो है नहीं हमें, लेकिन करना है, छोड़ के नहीं आना है, क्योंकि अगर आप छोड़ के आएंगे तो एक भी नंबर नहीं मिलेगा, अगर आप करके आते तो कुछ मिलेगा। लेकिन मैंने इनको बताया आपको किस प्रकार से करना है, इनकी मैंने ट्रिक भी बताई, जैसे कि why man the called green animals, तो देखिए यहाँ से मिल रहा है, आपको क्या करना है, यहाँ से उठा के दो तीन लाइन यहाँ से टिप देना है। लेकिन इसमें एक बात ध्यान रखनी है, कोई भी क्वेश्चन आपको फुल स्टॉप से शुरू करना है, फुल स्टॉप पर ही उठाना है, फुल स्टॉप से ही अंत करना है। इन सभी क्वेश्चन के आंसर हमने इससे पहले भी बताए और इनमें आपको कुछ भी नहीं करना है। आपको यहाँ पर जो मेन वर्ड हो गया, वाई हो गया, वाट हो गया, इस तरीके से आपको क्वेश्चन को मैच करना है, इस पैसेज में छांट लेना है, इसको आंसर लिख देना है। अब आप बात आती है कि हम लिखें कैसे, मेन तो बात वही आती है कि आप लिखें किस प्रकार जो आपको नंबर जो है आपको फुल में फुल मिले। देखिए लिखने की बात तो सबसे अच्छी होती है, क्योंकि स्टूडेंट आपके पास बोर्ड एग्जाम के जाने से पहले मैं आपको एक बात बता देना चाहता हूं, आपकी जो बोर्ड की कॉपी होगी वो कुछ इस प्रकार से कॉपी होगी। मान लीजिए, मान लीजिए आप सपोज किए आपके बोर्ड एग्जाम की कॉपी है, ठीक है। अब हमें बात आती कहाँ की, इसमें कॉपी कैसे लिखें। देखिए कॉपी आपको बोर्ड एग्जाम में आपके टाइम शुरू होने से पहले लगभग दो चार मिनट पहले मिल जाती होगी, मिल जाती है नहीं मिल जाती है। देखिए हमें तो जब हम जिस समय हम बोर्ड एग्जाम देते थे वहाँ तो मिल जाती, ठीक है। अब देखिए आपको करना कि आपके पास जो दो चार मिनट आप बच्चों में गप मत लड़ाइए, आप बच्चों में बातें मत कीजिए अपने फ्रेंडों में, आप क्या करिए, कॉपी के इधर उधर अच्छे से लाइन खींच लीजिए, सब पेनों पे खींच लीजिए, आपको टाइम की बचत करना है। अब हमें बात करनी है किसकी, हमें क्वेश्चंस नहीं आते हैं, हमें नंबर चाहिए, तो आपको क्या करना है, ये सेक्शन ए है, क्या है, रीडिंग का है, तो हम क्या करेंगे, सेक्शन ए ऊपर लिखेंगे और रीडिंग नीचे अंडरलाइन कर देंगे अच्छे से, ठीक है। अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर कौन है, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, तो हम क्या करेंगे, लिखेंगे क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। इस तरीके से हमने लिखा कि एग्जामिनर को मैं कुछ भी ना लिखूं, लेकिन उसको समझ में आ जाए किस क्वेश्चन को मैंने लिखने का प्रयास किया है। बस इतनी बात अगर एग्जामिनर को समझ में आ गई, वो नंबर आपके किस बात पे काटेगा। वो वहाँ पर आपके उससे कोई पर्सनल दुश्मनी तो लिए बैठे नहीं, वो आपको जानता तो है नहीं, वो आपको सोचते आए, क्योंकि उसके पास भी बहुत टारगेट होता है, कई उसको कॉपी चेक करनी होती है, क्योंकि स्टूडेंट कॉपी चेक कराने के रुपए मिलते हैं, और अगर रुपए मिलते हैं आपको, अगर कोई रुपए दे तो आप ज़्यादा से ज़्यादा काम करना चाहेंगे। तो एग्जामिनर को वहाँ पर आपको क्या करना है, आसानी से कॉपी चेक कराना है अपनी, उसको ज़्यादा ढूँढने का प्रयास नहीं करना पड़े, आप अच्छा से लिखिए। देखिए अगर हमने बात कीजिए कि क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, देखिए इधर एक क्वेश्चन नंबर ए है और है उसका पहले का, तो हमने क्या किया, पहले का, पहले का को पहले का ए डाल दिया और फिर हमने लिख दिया आंसर। अब हमें आंसर लिखना है, यहाँ से मान लीजिए हमने उठाया और यहाँ तक हमें लिखना है, हमने लिख दिया, तो एग्जामिनर क्या सोचेगा कि हाँ वो क्वेश्चन पहला है, उसका आंसर इसने लिखा है। अगर वो गलत है, मान लीजिए क्वेश्चन तीन नंबर का है, वो आपको क्या करेगा, दो लिख दे देगा, क्योंकि आपने में उसने मेहनत नहीं की ढूंढने में। अगर आपने अच्छा लिखा है तो आपको तीन में तीन दे देगा, ठीक है, तो नहीं नंबर काटेगा। लेकिन अगर आपने क्या किया, ये क्वेश्चन ऐसे लिख दिया, आंसर लिख दिया, उसको पता ही नहीं चल रहा किसका लिखा है, वो मैच करेगा घंटा भर, तो आप समझिए हर इंसान की मूड खराब हो जाता है। इसी प्रकार से आपको ये लिखना, बी लिखना, सी लिखना है, आपको अच्छे से चलता रहना है। अब बात आती है क्वेश्चन नंबर वन में जो इतने खंड होते हैं, इसमें स्टूडेंट बहुत गलती करते हैं और यहाँ तक कि मेरी ऑफलाइन कोचिंग में भी स्टूडेंट बहुत गलती कर देते हैं। देखिए स्टूडेंट, मान लीजिए ये हमारे ई सेक्शन है, इसमें हमें तीन क्वेश्चन दिए गए, हम क्या करेंगे, पहले तो डाल देंगे पहले का ई, उसमें पहला सेक्शन, फिर आंसर लिख देंगे, फिर दूसरा सेक्शन, फिर तीसरा सेक्शन, ई जरूर डाल देंगे, ऐसे एग्जाम में समझ नहीं पाएगा। अब बात आती है सेक्शन बी, सेक्शन बी में आती है राइटिंग। देखिए स्टूडेंट, जो भी हमने आपको समझाया, अगर आपको इसकी ट्रिक देखनी तो आप जल्दी से जाइए चैनल पर जाइए, वहां पर ट्रिक आप इसकी देख लेना। अब हम बात करते हैं, पलट देते हैं कॉपी, जब जब कॉपी पलटते हैं तो हमें आता है सेक्शन बी। सेक्शन बी में हमें क्या करना होता है, देखिए अब बात आती है सेक्शन बी की, तो सबसे पहले हम लिख देंगे ऊपर सेक्शन बी और इसका, इसका पोर्शन है राइटिंग का है। देखिए सेक्शन बी जो होता है वो राइटिंग का पोर्शन होता है। अब हमने क्या किया, सेक्शन बी लिख दिया राइटिंग के, और सेक्शन बी शुरू कहाँ से होता है, क्वेश्चन नंबर दो से शुरू होता है। तो हमने क्या किया, section B writing question number two लिख दिया, लिख दिया क्वेश्चन नंबर टू। अब हमें करना क्या है, हमें देखिए क्वेश्चन नंबर ए अगर आप सॉल्व कर रहे हैं तो यहाँ पर ए रखिए, अगर आप बी सॉल्व कर रहे हैं तो आप बी रखिए, आप जो भी सॉल्व कर रहे हैं और फिर उसको हेडिंग डाल के उसका जो भी लिखना है वो लिखिए। मैं आपको अभी बताऊंगा कि आपको किताब वाले क्वेश्चन आंसर आपको किस प्रकार से करने हैं। अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर तीन की, क्योंकि सेक्शन तो एक ही चल रहा है, इसमें क्वेश्चन नंबर तीन आ जाता है।
क्वेश्चन नंबर तीन आ जाता है तो क्वेश्चन नंबर तीन हमें सॉल्व करना है। अब बात आती है सेक्शन सी, जिसमें आती है ग्रामर। सेक्शन सी ग्रामर में आपको क्या करना है, आपको डाल देना है सेक्शन सी। आप इस तरीके से डाल देंगे तो एग्जामिनर को कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। अगर देखिए, अगर मान लीजिए सेक्शन सी आपने डाल दिया, ग्रामर आगे लिख दिया, तो एग्जामिनर सोचेगा कि यहाँ से स्टूडेंट ने क्या शुरू की है, ग्रामर शुरू की है। ठीक है, ग्रामर शुरू की है, ग्रामर हम हमारी शुरू होती है क्वेश्चन नंबर चार से। किससे स्टूडेंट? क्वेश्चन नंबर चार से, और जो आती है लगभग हमारी पच्चीस नंबर की। इसमें एक आपको स्टोरी दी होती है हिंदी से इंग्लिश करने में। ठीक है, क्वेश्चन नंबर चार से शुरू होती है, हम क्या करेंगे, इधर लिख देंगे कि क्वेश्चन नंबर चार, क्वेश्चन नंबर चार का पहला। अब देखिए, अगर आपको ये विकल्प नहीं आते, देखिए मान लीजिए ये आपको विकल्प जो है, ऐसी सरकार जहाँ पर गवर्नमेंट उपस्थित ना हो उसे एनआरसी कहते हैं, यानी कि अराजकता कहते हैं। इसमें निशान भी लगा हुआ है, कोई दिक्कत नहीं, पुराना पेपर है, ठीक है, हम इसको आपको समझा रहे हैं। देखिए, अगर मान लीजिए आपको ये विकल्प नहीं आते हैं, आपने किसी पर गलत टिक कर दिया, किसी पर, अगर एग्जामिनर अच्छा है, वो सोचता है कि स्टूडेंट अगर एक नंबर आपको कम पड़ रहा है कहीं पर भी, मान लीजिए आपके अच्छे नंबर आने में एक नंबर कम हो रहा है, अगर मान लीजिए उन्यासी नंबर आ रहे हैं और अगर आपने यहाँ पर क्या किया है, सिर्फ टिक मारा है, सिर्फ टिक, तो एग्जामिनर क्या करेगा, कोई को भी एक नंबर कम देना अच्छा नहीं लगता, वो यहाँ पर क्या करेगा, देखिए एग्जामिनर जाता है, उसके पास रेड पिन भी होता है, ब्लैक और ब्लैक पिन भी होता है और आपका ब्लू पिन भी होता है, तो वो क्या करेगा, इसको धीरे से ऐसे करेगा और इस पर मार देगा। मान लीजिए, मान लीजिए सपोज डेट आपका जो सही होगा उस पर मार देगा, तो वो क्या करेगा, आपके नवासी उन्यासी थे, आपका वो अस्सी कर देगा। उसको अगर आपने अपनी तरफ अट्रैक्टिव किया तो ही करेगा, अन्यथा किसी की जरूरत नहीं होती। तो इसीलिए आप कॉपी में अच्छा करके आए, ठीक है, ये बात आपको समझ में आ गई। ये जो बात है आपके बहुत काम आ सकती है बोर्ड एग्जाम देने के समय। अब बात कर लेते हैं हम डायरेक्ट क्वेश्चन आंसर की। आपको इसी तरीके से सारे क्वेश्चन सेक्शन कभी कर ले करने लेंगे। अब बात आती है देखिए क्वेश्चन नंबर सेक्शन जो आता है हमारा डी लिटरेचर आता है। इसमें इसमें करना क्या होता है, हमें एक क्वेश्चन दिया होता है, चालीस वर्ड में करना होता है और इसमें आपको दो क्वेश्चंस करने होंगे, उसके लिए आपको आठ नंबर दिए जाएंगे। जैसे कि इसमें पहला क्वेश्चन दिया गया है, ठीक है, और इसमें दूसरा क्वेश्चन दिया गया है। दूसरा क्वेश्चन राजकुमार यानी कि आपको इसमें दिया गया है, आप समझिए आपको गांधी जी टू चंपारण, आपने एक चैप्टर पढ़ा था इंडिगो, इंडिगो आपको मिल गया, इसमें से आपको कोई एक क्वेश्चन ही करना है। अब इंडिगो वाला चैप्टर हमें पता हो गया, हमने इसके पहले आपको ये चैप्टर पढ़ाया, क्वेश्चन भी सेम यही क्वेश्चन पढ़ाया हुआ है, ठीक है। तो आपको करना क्या है, इस चैप्टर के बारे में आपको थोड़ा बहुत जो कुछ भी नॉलेज है आप इसको लिख दीजिए। अगर आपको नॉलेज नहीं है तो आप अपनी रामायण लिखना शुरू कर दीजिए और रामायण के बीच गांधी जी टू चंपारण, इसमें से शुक्ला, इस तरीके से राजकुमार, इस तरीके से बीच बीच के वर्ड उठा के और आंसर, आप आंसर लिखते समय उनमें बीच में अंडरलाइन कर दें, इन वर्ड के नीचे अंडरलाइन, तो एग्जाम में सोचिएगा हाँ इस चैप्टर के बारे में इसने लिखा है। अब बात आती है दूसरे क्वेश्चन की, तो ठीक है, इन तरीके से रैप ट्रॉप, हमें मेन वर्ड पकड़ना है, मेन वर्ड क्या होना चाहिए। अब हमें रैप ट्रॉप चूहेदान वाले चैप्टर से आता है, तो हम रैप ट्रॉप पैडलर के बारे में लिख देंगे, चूहे फेरी वाला, उसके बारे में हमें लिख देंगे।
बस हमारा आंसर खत्म। अब आता है, बात आती है क्वेश्चन नंबर एट की। क्वेश्चन नंबर एट में आता है कि हमें एक लिखना होता है क्वेश्चन अस्सी वर्ड में, जिसके लिए हमको नंबर दिए जाते हैं सात, और उसमें क्वेश्चन दिए होते हैं दो, एक और दो, इसमें से आपको कोई एक लिखना। देखिए एक क्वेश्चन दिया है लॉस्ट स्प्रिंग, आपने चैप्टर पढ़ा होगा, आपको लॉस्ट स्प्रिंग के बारे में जो कुछ भी पता है उसके बारे में आप रामायण लिखना शुरू कर दीजिए और फिर आपको बीच बीच में शब्द लिख देना है। और ये आता है डीप वाटर, आपने डीप वाटर भी पढ़ा होगा अच्छे से, डगलस वाला चैप्टर है, उसमें आपको बीच बीच में डगलस का नाम दे देना है, डीप वाटर लिख देना है, स्विमिंग लिख देना है, क्योंकि वाटर है तो तैरने वाला है, स्विमिंग लिख देना है। इस तरीके से शब्द लिखकर उनके नीचे क्या करना है, आपको अच्छी सी अंडरलाइन कर देना है। एग्जाम में सोचे हाँ इसने वाकई में क्वेश्चन लिखा है। अब बात आती है क्वेश्चन नंबर नाइन की। क्वेश्चन नंबर नाइन के नीचे आपको स्टेंजा दिया होता है, इसमें आपको राइटर का नाम पूछता है और आपको प्रोटेस्ट पूछा किस कविता से लिया। देखिए ये लिया गया है माई चाइल्डहुड, मेरा बचपन पता नहीं मेरा बचपन कब चला गया, इसके बारे में आपको लिखना है, ठीक है। लेकिन आपको क्या बताया मैंने शुरू में, आपको क्वेश्चन आंसर अच्छे तरीके से लिखना है, क्वेश्चन डालना है, बाकायदा आंसर देना है। वैसे बात कीजिए हम कीपिंग क्वाइट, यहाँ पर आती है सेंट्रल आइडिया। सेंट्रल आइडिया मैंने बहुत पढ़ाई, कई बार पढ़ा चुका हूँ। वहाँ पर हमने एक थिंक ऑफ ब्यूटी आपको गोल्डन नंबर गोल्डन पोएम के नाम से बताई थी। वहाँ पर आपको सेंट्रल आइडिया अगर आपने अभी कोई नहीं याद की तो सिर्फ आप थिंक ऑफ ब्यूटी याद करके जाइए, थिंक ऑफ ब्यूटी याद करके जाइए, मैं कहता हूँ पूरे नंबर लेकर आएंगे आप। Think of beauty central idea आपको पक्का ही फंस जाएगी। इसी प्रकार स्टूडेंट आपको सभी क्वेश्चन में करना है। आई होप पेपर, पेपर और वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को शेयर कर दीजिए दोस्तों में जल्दी जल्दी से, क्योंकि सभी के भविष्य की बात है, ठीक है स्टूडेंट। तो हम स्टूडेंट आपकी इसी प्रकार से तैयारी करते रहते हैं। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अब के आइकन के आल पर क्लिक कर लेना ताकि आगे आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक मिलते रहे। जाइए स्टूडेंट, आप लोगों के साथ हमारा आशीर्वाद है और आप पेपर में अच्छा करके आएंगे और शाम को हमें कमेंट करके बताइए आपका पेपर कैसा हुआ, ठीक है स्टूडेंट। जय हिंद, वंदे मातरम।